हालो एवरीवन और वेलकम बाक तो इंसॉम्नियक स्टूडियोज मेरा नाम है जतन और आज इस वीडियो में अगेन मैं आपसे बात करने वाला हूँ लाउडनेस के बारे में प्लगिन का नाम है Fruity Limiter जो की एक स्टॉक प्लगिन है FL Studio के हर वर्जिन के साथ आपको मिल जाती है अगर आप सोच रहे हो कि आप प्री प्लगिन या फिर स्टॉक प्लगिन से वो रिजर्ट्स अचीव नहीं कर पाओगे जैसा मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था लाउडनेस के से अचीव करोगे आज हम प्लगिन यूज करने वाले है एक स्टॉक प्लगिन तो अगर आपके माइंड में जरा सा भी होता है ना कि आर स्टॉक प्लगिन अची नहीं है तो आज आपको रिजल्ट मिल जाएंगे इस वीडियो में इतनी अची अची वीडियो आती है तो वीडियो को कर दो अभी के अभी लाइक और चैनल को कर लो सब्सक्राइब अगर चैनल पर पहली बार आयो तो इस चैनल पर इसी टाइप के वीडियो में लेकर आता रहता now without any further delays सीधा चलते हैं FL Studio पे तो हम आचुके हैं स्क्रीन पे जैसा कि आप देख सकते हो same project है and यहाँ पे है L2 इसको मैं यहाँ से कर देता हूँ close and यहाँ से मैं इसको कर देता हूँ delete, master है यह अब यहाँ पे हम add करेंगे Fruity Limiter एक बार ही देखते हैं तो यहाँ पे आपको metering के लिए just एक plugin की जरूरत होगी free plugin है ulean loudness meter 2 description में इसका link देदूँगा आप यह जाके download कर सकते हो install कर सकते हो यह just metering के लिए है but main जो हमारा काम है वो होगा Fruity Limiter से इसको अगर मैं यहाँ से बड़ा कर लेता हूँ यह देख सकते हो इतनी बड़ी plugin यह हो चुकी है यह इसमें दो modes है limiter and compression हमें limiter का ही use करना है यहाँ पे आप देख सकते हो limiter पे है यह है compression so limiter पे हमें काम है यह जो हमारा काम होगा वो just इस gain knob से होगा आप सुन सकते हो gain अगर मैं बड़ा रहा हूँ तो थोड़ी सी पीछे से noise add हो रही है so कितना इसको बड़ाना है यह decide होगा यह हम देखेंगे जो हमारे levels होगे Ulean loudness meter plugin पे so इसको वापस restore कर देते हैं यह देख सकते हो आप side by side यहाँ पे आ चुकी है अब play करते हैं 4db अभी gain add करा है and हमारे जो levels है देखते हैं कितने है 14 तक जा रहे हैं थोड़ा सा और extend कर सकते हैं so इसको कर देते हैं 2.8 कर के देखते हैं तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे हमें काफी अच्छे levels मिल रहे है and जो negative 14 LUFS है वो हमने achieve कर ली है उतनी loudness यहाँ पे achieve कर ली है एक बार यह on off करके सुनते हैं क्या फरक पड़ा है तो यहाँ पे अच्छा कासा फरक पड़ा है लेकिन एक चीज यहाँ पे हमने miss कर दी है लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था ceiling के बारे में so ceiling आप देख सकते हो यहाँ पे 0 dB है so ceiling को मैं थोड़ा सा कम करूँगा तो यहाँ पे मैंने ceiling को set कर दिया है negative 1 dB पे so अब देखते हैं हमें क्या levels मिल रहे हैं तो यहाँ पे हम थोड़ा सा gain और add कर सकते हैं like यहाँ पे जो 2.8 था so 2.8 पे वापस ले आते हैं अभी 2.7 है 2.8 पे आ चुका है तो जैसा कि आप देख सकते हो अब हमें वो अपने जो levels हैं वो मिल चुके हैं and this track is ready for the YouTube negative 14 LUFS value होती है उसके according आप अपने tracks को master कर सकते हो एक चीज़ यहाँ पे मैं और add करना चाहता हूँ ऐसा नहीं है कि हम इसको और जादा इसमें gain add करेंगे so distortion आ जाएगा अगर हम यहाँ पे 3.5 तक भी लेके जाते हैं so जादा distortion नहीं आएगा दिखाता हूँ like आप देख सकते हो यहाँ पे जो gain मैंने add करा है वो है 3.5 तीबी यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे को उतना जादा distortion नहीं आ रहा है सुनने में अच्छा लग रहा है loudness भी बढ़ गई है यह जो track है यह चो मैंने आपको loudness बताई है यह मैंने बताई है अगर वो कहीं पे play होते है दिन वहाँ पे जो आपका loudness level है वो differentiate थोड़ा सा हो जाएगा थोड़ा सा difference उसमें आ जाएगा वो depend करता है आप किस चीज के लिए अपना track को render कर रहे हो फिलाल streaming platforms के लिए loudness कित्ती अचीव करनी है वो मैंने आपको बता दिया है माइड भी आप में से कुछ टोगो को लगेगा कि loudness थोड़ी सी जादा हुई है पस थोड़ी सी जादा फरक नहीं पड़ा है लेकिन जब आप अपने track को प्ले करोगे किसी और track के साथ ना मेरा मतलब है अगर आप एक track सुन रहे हो देन उसके बाद आप अपने track सुनोगे देन वहाँ पे आपको loudness का थोड़ा सा फरक मिलेगा I hope ये वीडियो आपके लिए helpful रहा होगा वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो कर देना लाइक चैनल को कर देना subscribe अगर आपके मन में कोई doubts है या फिर queries है तो comment section नीचे खुला है आप मेरे से पूछ सकते हो फिलाल आज के लिए इत्ता ही मैं मलता हूँ आप से बहुत ही जल्दी next वीडियो में